NDA में मची खींचतान अब सड़क पर आ गई है। खुले मंचों से NDA के घटक दल एक दूसरे पर हमला बोल रहे हैं, एक दूसरे के खिलाफ जहर उगल रहे हैं, खुलकर जाहिर कर रहे हैं कि उन्हें BJP की नीतियों से आपत्ति है, BJP जो राजनीति करती है वो ठीक नहीं है। केंद्र में सरकार बनने के बाद मोदी सरकार ने अब तक जितने भी फैसले लिए हैं उस पर सहयोगियों ने कहीं खुलकर तो कहीं दबी जुबान में विरोध जताया है और अब चुनावी राज्यों में भी NDA में फूट खुलकर सामने आने लगी है, जिसका नुकसान राज्यों में तो होगा ही, और अगर ये असंतोष, ये नाराजगी, ये विरोधाभास बढ़ता गया तो केंद्र में भी BJP को करारा झटका लग सकता है, जिससे BJP के माथे पर चिंता की लकीरें हैं। तो कैसे राज्यों से शुरू होकर मोदी की कुर्सी तक पहुंच रहा है ये संकट, क्यों लग रहे हैं ऐसे कयास, इसी पर हम अपनी स्पेशल रिपोर्ट में करेंगे चर्चा। नमस्कार, मैं हूं अंशिता। Maharashtra में चुनाव की तारीखों का ऐलान होने वाला है, लेकिन उससे पहले ही NDA के टूटने की खबरों ने एक बार फिर जोर पकड़ लिया है। अमित शाह के एक बयान ने तो पहले ही सहयोगी दलों को सावधान कर दिया था और अब Ajit Pawar ने एक और बयान दे दिया है, जिससे संकेत हैं कि Maharashtra में चुनाव से पहले कुछ बड़ा होने वाला है। हालांकि दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि NDA के सहयोगी दल सिर्फ Maharashtra चुनाव के नतीजों का ही इंतजार कर रहे हैं। जैसे ही चुनावों के बाद राज्य से BJP का सफाया होगा, उसके बाद केंद्र से भी BJP को आउट कर देने का प्लान विपक्ष की तरफ से और NDA में कुछ सहयोगी दलों की तरफ से तैयार कर लिया गया है। कांग्रेस नेता अशोक चौहान ने तो यहां तक दावा कर दिया था कि नायडू और नीतीश, जो मोदी सरकार की दो बैसाखी हैं, इंडिया गठबंधन के संपर्क में हैं। इसलिए जब Maharashtra में अजीत के बदले हुए तेवर दिखने लगे तो अब वो भी इसी तरफ इशारा कर रहे हैं कि BJP के ऊपर संकट के बादल मंडरा रहे हैं और उनके जो तेवर हैं वो ये इशारा कर रहे हैं कि कोई खिचड़ी तो Maharashtra में पक रही है, इंडिया गठबंधन में पक रही है और NDA के सहयोगी दल कहीं ना कहीं ये मानकर चल रहे हैं कि Maharashtra में अगर इस बार सरकार नहीं बनी NDA की तो फिर उसके बाद उनका अगला प्लान जो होगा वो केंद्र सरकार पर निशाना होगा। खैर, तो अजीत लगातार संकेतों में BJP को आंख दिखा रहे हैं, अपने बयानों के जरिए BJP की विचारधारा पर हमला कर रहे हैं और इस बार तो उन्होंने सीधे-सीधे डिप्टी सीएम Devendra Fadnavis पर ही हमला बोल दिया है। हालांकि जैसा कि मैंने कहा कि पिछले कई दिनों से अजीत के तेवर जो है बदले बदले नजर आ रहे हैं, उनके बयान जो है तीखे हैं, वो लगातार निशाना साध रहे हैं BJP और उसकी रणनीतियों पर। इसलिए अजीत के इस बयान ने तो हैरान नहीं किया, लेकिन इन बयानों के बीच में गौर करने वाली बात यह है कि ये पहली बार था जब अजीत ने सीधे फडणवीस पर हमला बोला हो।
और अब इस हमले को लेकर जानकारी ये दावा कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं इसकी वजह शाह का बयान है और BJP की तरफ से जो है फडणवीस को सीएम फेस प्रोजेक्ट करना है। यानी अजीत को BJP की चाल अच्छी तरह से समझ आ गई है, इसलिए वो अलग लाइन पर अब चल पड़े हैं। इस पर आगे भी चर्चा करेंगे। फिलहाल ये जानते हैं कि आखिर ऐसे कयास क्यों लगने लग रहे हैं कि Maharashtra NDA में कुछ भी ठीक नहीं है और फडणवीस के बयान पर पलटवार करते हुए Ajit Pawar ने ऐसा क्या कहा है जो ये माना जा रहा है कि अजीत अब अलग राह पर चल सकते हैं। तो अजीत ने कहा कि मैं सभी जाति धर्म को मानने वाला शिव साहू फूले का एक समर्थक हूं। कुछ बेलगाम बयान वीर अलग-अलग धर्म पंथ समाज के खिलाफ बयान देते हैं, ये सही नहीं है। तो अब अजीत के इस बयान ने सियासत को गर्मा दिया। कुछ लोगों का कहना है कि वो बिना नाम लिए Devendra Fadnavis पर निशाना साध रहे हैं। अब ऐसा इसलिए क्योंकि Ajit Pawar का बयान ऐसे समय में आया है जब एक दिन पहले ही Devendra Fadnavis ने वोट जिहाद का जिक्र किया था। उन्होंने कहा था कि कुछ लोगों को लगता है कि हमारी संख्या भले ही कम हो, लेकिन हम संगठित मतदान करके हिंदुत्ववादियों को पराजित कर सकते हैं। 2024 लोकसभा चुनाव में Maharashtra के 48 में से 14 सीटों पर वोट जिहाद हुआ और महायुति की हार हुई। तो फडणवीस का निशाना खास समुदाय पर था। ऐसे में जब अजीत ने कहा कि कुछ बेलगाम बयानवीर अलग-अलग धर्म के खिलाफ बयान देते हैं, तो अजीत के इस बयान को फडणवीस के बयान पर पलटवार बताया जा रहा है। यही नहीं, कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि अजीत ने नितेश राणे पर भी निशाना साधा है। खैर, निशाना किसी पर भी साधा हो, एक बात तो साफ है कि अजीत BJP पर हमला बोल रहे हैं। ये संदेश देने की कोशिश कर रहे हैं कि वो BJP की विचारधारा का समर्थन नहीं करते हैं। अब ऐसे दावे इसलिए भी किए जा रहे हैं क्योंकि अजीत लगातार कह रहे हैं कि एनसीपी को जितनी भी सीटें मिलेंगी उसमें से 10% सीट अल्पसंख्यक समाज को दी जाएंगी। अभी तक तो पार्टी प्रवक्ता ये बात कह रहे थे, लेकिन अब तो अजीत ने भी खुलकर ये कहना शुरू कर दिया है। तो फिलहाल अजीत ने हाल ही में कहा कि इस बार होने वाले चुनाव के मद्देनजर मैं हमारे अल्पसंख्यक समाज को कहना चाहता हूं कि महायुति के सीट बंटवारे में एनसीपी को जितनी भी सीट मिलेंगी उसमें से 10% सीट मैं अल्पसंख्यक समाज को दूंगा। तो अब Ajit Pawar के इस बयान ने Maharashtra की सियासत में खलबली मचा दी। अब दावा किया जा रहा है कि वो यानी कि Ajit Pawar अल्पसंख्यक वोटर्स को अपनी ओर करने की कोशिश में लगे हुए हैं। तो आप ये भी जान लेते हैं कि आखिर Ajit Pawar के इस बयान के सियासी मायने क्या हैं। तो आपको बता दें कि Ajit Pawar लोकसभा चुनाव से पहले शिंदे BJP की अगुवाई वाली सरकार में शामिल हुए थे। इससे जनता के मन में उनके प्रति जबरदस्त नाराजगी थी क्योंकि उन्होंने चाचा शरद पवार की पार्टी को तोड़ दिया था। इसका नुकसान उनको हुआ। लोकसभा चुनाव में उन्हें इसकी जो है खामियाजा भुगतना पड़ा और उनकी पार्टी को सिर्फ एक सीट पर जीत मिली, जबकि उनके चाचा शरद पवार की पार्टी ने 10 में से 8 सीटों पर जीत दर्ज की। यानी सहानुभूति लहर का फायदा शरद पवार को मिल गया। अब सहानुभूति फैक्टर के साथ मिलने से पार्टी का काडर वोट घड़ी के बजाय शरद पवार के साथ चला गया।
पार्टी का मूल वोटर मुस्लिम और मराठा है, उनमें भी अधिकांश किसान एनसीपी को सपोर्ट करता है। लेकिन अजीत को लगा कि मुस्लिमों ने इस चुनाव में चाचा शरद को वोट दिया, इसलिए उन्होंने 10% सीटें देने का दाव चला है। हालांकि Ajit Pawar ये बात भी जानते हैं कि सरकार में BJP के साथ रहने से मुस्लिम वोटर्स का झुकाव चाचा की ही तरफ रहेगा। ऐसे में अजीत इसको लेकर अभी भी आशंकित हैं। तो ये एक बात तो साफ है कि अजीत कोशिश भले ही कर रहे हैं, लेकिन उसकी उम्मीद बहुत कम नजर आ रही है अगर वो NDA के साथ रहते हैं। इसीलिए धीरे धीरे अजीत ने NDA BJP के विचारधारा से दूरी बनाना शुरू कर दिया है, BJP के खिलाफ बयानबाजी देना शुरू कर दिया है। पिछले दिनों Devendra Fadnavis और एकनाथ शिंदे के सामने खड़े होकर उन्होंने खुले मंच से कहा था कि इस तरह की बयानबाजी जो हो रही है नेताओं की तरफ से वो नहीं होनी चाहिए, ये गलत है। जब पिछले दिनों rahul gandhi को लेकर BJP के तमाम नेताओं ने और एकनाथ शिंदे के गुट के नेताओं ने इस तरह के बयानबाजी दी थी, rahul gandhi को खुले तौर पर धमकियां दी थी, तब सिर्फ अजीत ही थे जिन्होंने इसका विरोध किया था। हालांकि उन्होंने खुलकर नाम नहीं लिया था, लेकिन उन्होंने इस पूरे घटनाक्रम का या जो ये बयानबाजी विवादित हो रही थी उसका पूरा तरह से विरोध किया था। तब भी इस तरह का माना जा रहा था कि कहीं ना कहीं जो है अजीत ये मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं कि BJP के खिलाफ हैं वो, BJP जिस पैटर्न पर चलती है अजीत उसका समर्थन नहीं करते हैं। और अब एक बार फिर से अजीत उसी राह पर चलते हुए नजर आ रहे हैं। साथ ही धीरे-धीरे वो जैसे अपने चाचा से नजदीकी बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, वो लगातार ये मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं कि जो भी उन्होंने किया वो गलत था, उन्हें राजनीति को परिवार में नहीं लाना चाहिए था, अपने परिवार के खिलाफ ही अपने नेताओं को नहीं उतारना चाहिए था, अपनी बहन के खिलाफ अपनी पत्नी को नहीं उतारना चाहिए था। इन बयानों को देखकर भी ये कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं अजीत एनसीपी शरद पवार से नजदीकी बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं और BJP से दूरी। और इन सब के अलावा एक बात जो इस समय पूरे Maharashtra में चर्चा का विषय बनी हुई है वो है अजीत को मिलने वाले संभावित धोखे की। तो अजीत समर्थकों को लगता है कि BJP चुनाव के आखिरी समय पर एनसीपी को धोखा दे सकती है। सीट बंटवारे में एनसीपी को इतनी कम सीटें ऑफर की जाएंगी कि Ajit Pawar के लिए डील स्वीकार करना मुश्किल हो जाएगा और अजीत को फिर गठबंधन से बाहर आना पड़ेगा। ऐसे में Ajit Pawar ने पहले से ही छोटे दलों से दोस्ती शुरू कर दी है और अपना वोट बैंक बचाने के लिए वो BJP पर सीधा हमला बोलने से भी नहीं चूक रहे हैं। यानी साफ है कि Ajit Pawar ने प्लान बी पहले से ही तैयार कर लिया है। तो इस रिपोर्ट को लेकर आपका क्या कहना है, हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए db live. नमस्कार।